नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Ring Theory की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। तो आज हम स्टार्ट करेंगे Ring Theory. पहले इसकी Definition देखेंगे, फिर एग्जाम्पल करेंगे। तो यहाँ पे Definition हमारी किस तरह से दे रखी है, let R be a non empty set with two binary operation denoted by plus and dot. यहाँ पे प्लस जो है ये ऑर्डिनरी प्लस नहीं है और ना ही ये जो डॉट है ये ऑर्डिनरी मल्टीप्लिकेशन है, ये सिर्फ एक नोटेशन है, ठीक है। Then the algebraic structure R plus dot define a ring. जिस तरह से हम ग्रुप थ्योरी जब पढ़ रहे थे तो वहाँ पे ग्रुप हमने किस तरह से डिफाइन किया था, वहाँ पे भी हमने एक बाइनरी ऑपरेशन लिया था, वहाँ पे हमने स्टार से डिनोट किया था, लेकिन यहाँ पे हम प्लस और डॉट से डिनोट करेंगे। तो ये Ring Theory जो है इसमें इसको ring कहेंगे। कब कहेंगे? जब ये, ये कंडीशन, तीन कंडीशन सेटिस्फाई करें। पहली कंडीशन क्या है कि R plus is an abelian group. Abelian group माने यहाँ पे देखो, अबेलियन ग्रुप कब होता है, जब पहली तो ये हो कि A plus B plus C is equals to A plus B plus C, और दूसरी कंडीशन क्या हो, ए प्लस ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो जो है वो आइडेंटिटी होगा, is equals to A is equals to zero plus A, ठीक है, वेयर ज़ीरो इज आइडेंटिटी। तीसरा क्या है, मल्टी एडिटिव इनवर्स। यहाँ पे एडिशन ले रहे हैं तो इसको हम एडिशन ही बोलेंगे और उसको मल्टीप्लिकेशन ही बोलेंगे। तो ये होगा A minus A is equals to zero is equals to minus A plus A, where minus A is an additive inverse of A, ठीक है। और चूँकि ये अबेलियन ग्रुप है तो यहाँ पे ये होगा A plus B is equals to B plus A. तो ये चार कंडीशन सेटिस्फाई करना चाहिए, तब जो है हम कहेंगे आर प्लस क्या है, अबेलियन ग्रुप है। दूसरी कंडीशन क्या है कि R dot is a semi group. तो यहाँ पे ये सेमी ग्रुप होना चाहिए। सेमी ग्रुप क्या होता है हमारा, simply A comma B comma C belongs to R, A चूँकि डॉट है तो A dot B dot C is equals to A B dot C. तो यहाँ पे सिर्फ एसोसिएटिविटी अगर होल्ड कर जाए तो ये आर डॉट जो है वो सेमी ग्रुप हो जाएगा। तीसरी कंडीशन क्या है कि A B C belongs to R, ये हमारी लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यानी A dot B plus C, ये क्या हो जाएगा A dot B plus A dot C, A plus B dot C is equals to A dot C plus B dot C.
अब यहाँ पे चूँकि हमने ये प्लस ले रखा है, ये डॉट ले रखा है, और हम जो है छोटे पर से ये पढ़ते आ रहे हैं कि अगर यहाँ पे प्लस होता है, यहाँ पे डॉट होता है, इसको हम अंदर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। वो सारी प्रॉपर्टी इसलिए होल्ड करती थी क्योंकि वहाँ पे हम आर को जो है वो रियल नंबर लेके चलते थे, और रियल नंबर पर जो प्लस होता है वो प्लस ही होता है, ऑर्डिनरी प्लस यानी two plus two is equals to four वाला, और ये डॉट जो है ये मल्टीप्लिकेशन होता है, इसलिए ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई करती हैं। मगर अगर आर जो है वो रियल नंबर नहीं है तो ये एडिशन और होगा, मल्टीप्लिकेशन और होगा। एग्जाम्पल ले सकते हैं वैसे ही हम, यहाँ पे हमने एग्जाम्पल लिया है P N, where P N is a power set of natural number plus dot. ये हमने एक स्ट्रक्चर लिया, अलजेब्राइक स्ट्रक्चर। अब यहाँ पे हमने प्लस किस तरह से डिफाइन किया है, सिमेट्रिक डिफरेंस, ये ठीक है। सिमेट्रिक डिफरेंस हम जानते हैं क्या होता है, सिमेट्रिक डिफरेंस लिख लेते हैं अगर नहीं जानते तो। A B is equals to A minus B union B minus A, इस तरह से भी लिखते हैं। दूसरा A union B minus A intersection B, इस तरह से भी लिखते हैं। तो यहाँ पे हमने एडिशन को जो है वो इससे डिफाइन किया है और डॉट जो है वो हमने इंटरसेक्शन डिफाइन किया है। अब यहाँ पे देखो इसके रिस्पेक्ट में क्या होना चाहिए, अबेलियन ग्रुप होना चाहिए, तो पहले इसको हम अबेलियन ग्रुप शो करेंगे। तो यहाँ पे हमने पहले लिया A comma B belongs to P N. तो यहाँ पे देखो ए और बी पी एन में क्या होंगे, एन के सबसेट होंगे। तो जो ये स्मॉल ए है ये एन का सबसेट है, स्मॉल बी जो है वो एन का सबसेट है। अब यहाँ पे देखो ये अगर हमारा ए है, ठीक है, और ये हमारा एन का सबसेट है, ये हमारा बी है, ये भी हमारा किसका सबसेट है, एन का सबसेट है। तो अगर हम ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी निकालें तो हमें क्या एलिमेंट्स मिलेंगे, ये सारे एलिमेंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये भी हमारा क्या होगा, एन का सबसेट होगा। तो यहाँ पे A symmetric difference B subset होगा एन का। अब अगर ये एन का सबसेट है तो पी एन में सारे सबसेट बिलोंग कर रहे हैं तो ये भी बिलोंग करेगा। तो यहाँ से हमें क्या मिला कि पी एन जो है वो क्लोज्ड है अंडर सिमेट्रिक डिफरेंस। अब एसोसिएटिविटी की बात कर लेते हैं। एसोसिएटिविटी क्या होता है कि A symmetric difference B symmetric difference C, यानी पहले हमने इसके ऊपर ब्रैकेट लगाया तो ये इक्वल आना चाहिए इसके ऊपर अगर हम ब्रैकेट लगा दें तो, ठीक है। और इसको हम समझेंगे वेन डायग्राम से। तो यहाँ पे हम एक वेन डायग्राम बना लेते हैं पहले, यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। हमने मान लिया ये ए है, ये बी है, ये सी है, और यहाँ पे हम पहले क्या करेंगे, यहाँ पे हम निकालेंगे पहले बी और सी पे ब्रैकेट लगाएंगे। तो ये A symmetric difference B symmetric difference C, इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको मान लेते हैं ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। तो पहले बी और सी के बीच में देखना पड़ेगा। तो बी और सी के बीच में सिमेट्रिक डिफरेंस किस तरह से आता है हमारा, जो इंटरसेक्शन होता है उसको हम हटा देते हैं, यानी कि ये आएगा B symmetric difference C is equals to B union C minus B intersection C. तो इसमें कौन से एलिमेंट्स आएंगे, ये वाले, ये बी वाले एलिमेंट्स आएंगे और ये सी वाले आएंगे, ठीक है। तो ये तो बी सिमेट्रिक डिफरेंस सी हो गया। इसको हम मान लेते हैं कुछ और, इसको मान लेते हैं हम जेड, ठीक है। तो अब ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा ए सिमेट्रिक डिफरेंस जेड। अब यहाँ पे जेड में ये सेट भी आ रहा है ए में। अब यहाँ पे देखो अगर ये जेड है, इस तरह से हमने इसको लिया है, इसमें ये सारे एलिमेंट्स हैं। अब अगर हम इसका सिमेट्रिक डिफरेंस ले रहे हैं ए के साथ, ए हमारा नीचे है तो ये आएगा, तो ये किसके इक्वल आएगा, A union Z minus A intersection Z. तो यहाँ पे ए यूनियन जेड तो हमारा ये सारे एलिमेंट्स हैं, और ए इंटरसेक्शन जेड क्या आएगा, ये वाले एलिमेंट्स आएंगे, ये वाले, ठीक है। और इसी को हमें हटा देना है तो ये हम हटा देंगे, तो ये हमारा किस तरह से बचेगा, ये हमारा बचेगा, यहाँ पे अगर हम पूरा बना लें तो यहाँ पे ये वाले एलिमेंट्स बचेंगे, ठीक है, और यहाँ पे ये वाले एलिमेंट्स बचेंगे, और फिर हमारे ये वाले एलिमेंट्स बचेंगे। तो इसको अगर हम फेयर कर लें तो ये क्या आएगा हमारा, देखो यहाँ पे अगर हम इसको मान लेते हैं ए बी सी, ये हो जाएगा ए बी सी। तो पहले हमें क्या करना है, बी और सी के बीच में निकालेंगे। तो यहाँ पे ये बी है और ये सी है, तो कौन से एलिमेंट्स आएंगे हमारे, ये सारे एलिमेंट्स आएंगे, ठीक है। और जब हम इसको, यानी ये जो सेट आया है इसको अगर हम इसके साथ निकालेंगे ए के साथ, तो हमें ये वाले एलिमेंट्स मिल जाएंगे। इसी तरह से हम यहाँ पे भी इसी तरह से ड्रॉ कर लेंगे। पहले हम ए और बी के बीच में देखेंगे तो हमें कौन से एलिमेंट्स मिलेंगे, यहाँ पे इस तरह से, यहाँ पे ये इस तरह से। ये मैं जो है वेन डायग्राम से इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि जब हमने ग्रुप थ्योरी पढ़ा था तो वहाँ पे हमने इसको डिटेल में समझा था अलजेब्राइक तरीके से।
इसलिए यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट करने के लिए हम इसको वेन डायग्राम से समझा रहे हैं। तो यहाँ पे ये हमारा इस तरह से आएगा और ये हमारा इस तरह से आएगा, और हम यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों क्या है, स्ट्रक्चर इक्वल हैं। तो इसका मतलब ये भी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। अब तीसरी कंडीशन क्या है, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी। तो हमने मान लिया ई जो है वो इसमें बिलोंग कर रहा है और ये क्या है, आइडेंटिटी है। आइडेंटिटी का काम क्या होता है हमारा, ये हमारा A symmetric difference E is equals to A, और ये किसके इक्वल आ जाए, ई सिमेट्रिक डिफरेंस ए के इक्वल आ जाए। और ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा A minus E union E minus A. दोनों तरीके से हम डिफाइन कर लेते हैं, A union B E minus A intersection E, इस तरह से भी डिफाइन करते हैं। तो यहाँ पे देखो ये हमारा ए के इक्वल, ये हमारा ए के इक्वल कब आएगा, एग्जाम्पल देखो, जैसे अगर ये हमने वेन डायग्राम से समझते हैं इसको, ये हमने ए मान लिया, सबसेट है नेचुरल नंबर का, और ये हमने ई मान लिया, और ये आना चाहिए ए के इक्वल। तो ये कब आएगा, अब अगर ई में हमारा कोई एलिमेंट है तो ई सिमेट्रिक डिफरेंस ई ये है और ए ये है, यहाँ पे ये ए है और ये ई है। अगर ई में एक भी एलिमेंट हुआ तो ए के हमारे कौन से एलिमेंट बचेंगे, ये वाले बचेंगे, क्योंकि इसको तो हमें हटा देना है, ठीक है। तो ये तो ए के इक्वल हो नहीं सकता क्योंकि ए के ये वाले एलिमेंट निकल गए, तो ई को क्या होना पड़ेगा, एम्प्टी सेट होना पड़ेगा। अगर ई एम्प्टी होगा तभी हमारा ये पूरा का पूरा ए बचेगा, ठीक है, क्योंकि अगर एक भी एलिमेंट इसमें होगा तो वो ए से अगर कॉमन है तो। अब चूंकि आइडेंटिटी यूनिक होती है तो वो हर एक एलिमेंट के साथ होना चाहिए। यहाँ पे क्या होता है, for all A belongs to natural number, तो ई में अगर एक भी एलिमेंट हुआ तो ए में हमें ऐसा मिल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे अगर हमने ई ले लिया सिंगलटन वन, ठीक है, तो ए जो है, ए हमारा सबसेट है नेचुरल नंबर का, तो ए हमारा अगर हम इस तरह से ले लेते हैं वन टू थ्री, ठीक है, तो ये इसके लिए आइडेंटिटी नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा, क्योंकि हम देख लेते हैं ए माइनस ई हमारा क्या आएगा, टू और थ्री, और ई माइनस ए हमारा क्या आएगा, फाइव। और जब हम इसका और इसका यूनियन लेंगे तो वो क्या आएगा, टू और थ्री, ए के इक्वल तो आया नहीं, ठीक है। तो ई हम कुछ भी लें वो सबके लिए जो है आइडेंटिटी नहीं बनाएगा, आइडेंटिटी तभी बनाएगा जब वो फाइव के इक्वल आए, ठीक है। तो यहाँ पे आइडेंटिटी क्या आ जाएगा, एम्प्टी सेट। अब हम बात करते हैं एडिटिव इनवर्स के। तो यहाँ पे हमने मान लिया B belongs to P N is inverse of A belongs to P N. तो इनवर्स का क्या काम होता है कि ए सिमेट्रिक डिफरेंस ये किसके इक्वल आ जाएगा, आइडेंटिटी के इक्वल। आइडेंटिटी हमारा फाइव है, तो A symmetric difference B is equals to phi. और ये हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, ये आ जाएगा ए माइनस बी, यहाँ पे होगा union B minus A is equals to phi. अब यहाँ पे देखो अगर ए ये है और बी के अगर कुछ एलिमेंट हमारे कॉमन है तो A minus B union B minus A हमारा क्या आएगा, ये वाले एलिमेंट्स आ जाएंगे, ठीक है। तो ये एम्प्टी तो हुआ नहीं, एम्प्टी कब होगा, जब इसमें हम जब जैसे ये ए है ये बी है, अगर हम इसके बीच में सिमेट्रिक डिफरेंस लें तो ये फाई के इक्वल आना चाहिए, और ये फाई के इक्वल तब आएगा जब ये ओवरलैप कर जाए, यानी ए अगर ये सेट है तो बी भी यही सेट हो जाए, तो ए माइनस बी क्या आ जाएगा, फाई ऑफ बी माइनस ए क्या आ जाएगा, वो भी फाई आ जाएगा, उसका यूनियन भी फाई रहेगा। तो यहाँ पे B is equals to A के लिए ये सिर्फ ट्रू होगा, तो ये इम्प्लाई करेगा A inverse is equals to A. तो यहाँ पे एडिटिव इनवर्स क्या आ जाएगा हमारा, ए आ जाएगा। यानी पी एन में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं वो सब ऑर्डर टू के होते हैं अगर हम ग्रुप की बात करें तो। अब कम्यूटेटिविटी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखो A symmetric difference B is equal to, इसको हम क्या लिख सकते हैं, A minus B union B minus A, और यूनियन जो है वो हमारा क्या होता है, कम्यूटेटिव होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं पहले, इसको लिख सकते हैं हम बाद में, ये आ जाएगा बी सिमेट्रिक डिफरेंस ए, तो ये कम्यूटेटिव भी होता है। ये इम्प्लाई करेगा P N plus is equal to, जहाँ पर प्लस हमारा ये है, तो यहाँ पे ये एक एग्जांपल इसलिए मैंने लिया ताकि आपको ये भी समझ में आए कि ये प्लस जो है वो ऑर्डिनरी वाला प्लस नहीं है, यहाँ पे ये प्लस कुछ भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे सेट के मामले में ये प्लस इस तरह से हो गया, मैट्रिक्स होगा तो मैट्रिक्स वाला प्लस लेंगे हम, अगर सेट हमारा फंक्शंस का है तो फंक्शन वाला प्लस लेंगे, तो फंक्शन में हो सकता है प्लस हमारा कंपोजिशन तरीके से डिफाइन हो, है ना। तो ये डिपेंड करेगा ये सेट कैसा है। अगर सेट के, और चूंकि हमने प्लस ले रखा है तो ये एक नोटेशन है, अगर ये सेट चेंज होगा तो ये नोटेशन भी चेंज हो जाएगा। दूसरा चीज़, अब हमें क्या चेक करना है कि पी एन जो डॉट के रिस्पेक्ट में क्या होता है, सेमी ग्रुप होता है। तो यहाँ पे देखो ए बी हमने दो एलिमेंट लिए पी एन में, और यहाँ पे हमने डॉट किस तरह से डिफाइन कर रखा है, इंटरसेक्शन। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या आएगा हमारा, ये सबसेट होगा ए का भी और ये सबसेट होगा बी का भी। ए और बी अगर दो सबसेट हैं एन के, तो ए इंटरसेक्शन बी ए का सबसेट होगा, बी का सबसेट होगा, और ए और बी हमारे एन के सबसेट हैं, तो ए इंटरसेक्शन बी जो है वो एन का सबसेट भी हो जाएगा, और एन के सारे सबसेट इसमें हैं तो ए इंटरसेक्शन बी भी इसमें होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि पी एन जो है वो मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में क्लोज्ड है। अब क्या चेक करना है हमें, सेमी ग्रुप। अब यहाँ पे देखो A intersection B intersection C is equals to A intersection B B intersection C, तो ये हमारा एसोसिएटिव होता है। आसानी के लिए इसको हम वेन डायग्राम से भी समझ सकते हैं, या फिर इसमें हम एक एलिमेंट लें और उसको हम शो करें कि वो इसमें है, और इसमें एक एलिमेंट लें उसको शो कर दें कि वो इसमें है। एलिमेंट किस तरह से हम लेते हैं ये भी चेक लेते हैं अगर जो है कोई दिक्कत हो तो। यहाँ पे x belongs to A intersection B intersection C, तो ये इम्प्लाई करेगा x belongs to A intersection B and A x belongs to C.
और ये इम्प्लाई करेगा एक्स बिलोंग्स टू, ये if and only if condition होगी, ये बैक भी हम जा सकते हैं, X belongs to A and X belongs to B. यहाँ पे इस एंड को इस तरह से लगा ले ताकि ये फ़र्क पता चलता रहे, and X belongs to C. ठीक है, अब यहाँ पे देखो ये सब चीज़ें तो एंड में हैं, तो इसका मतलब हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, X belongs to A and इसको इसी तरह से लिखते हैं X belongs to B intersection C. तो यहाँ पे इफ एंड ओनली इफ लग जाएगा, एक्स बिलोंग्स टू, यहाँ पे एंड है तो A intersection B intersection C. ये चीज़ हम ट्वेल्थ में सीखे थे कि अगर एंड लगा हो तो हम इंटरसेक्शन लगाते हैं और लगा हो तो हम यूनियन लगाते हैं। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि यहाँ पे इसमें हमने एलिमेंट लिया, इसमें मिल गया। सिमिलरली अगर हम इसमें एलिमेंट लें तो इस तरह से हम बैक चले जाएंगे तो हमें उसमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये एसोसिएटिविटी होल्ड कर गई। तो इस तरह से ये हो जाएगा P N dot is a semi group. अब हम तीसरी प्रॉपर्टी देख लेते हैं, left distributive property, right distributive property. A B C हमने तीन एलिमेंट लिए पी एन में। A dot B plus C is equals to क्या लिया हमने, A intersection B symmetric difference C. और यहाँ पे ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है। इसको हम क्या लिख सकते हैं, A intersection B symmetric difference A intersection C. इसको हम वेन डायग्राम से भी समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये ए लिया हमने, ये बी लिया और ये सी लिया, ए बी सी। तो अगर हम इसको देखें, ठीक है, तो यहाँ पे पहले हम बी सिमेट्रिक डिफरेंस सी निकालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, इस तरह से ये बी है, ठीक है, ये भी एलिमेंट्स होंगे, चूँकि यहाँ पे ये सी है तो ये भी होंगे और ये बी वाले भी होंगे, सिर्फ ये जो है एलिमेंट नहीं रहेंगे बी सिमेट्रिक डिफरेंस सी में। और अगर इसका हम इंटरसेक्शन ले लें ए के साथ, यानी इसके साथ, ये हमारे इसमें एलिमेंट्स कुछ हैं, तो हमें कौन से एलिमेंट्स में बचेंगे, सिर्फ ये वाले बचेंगे और ये वाले बचेंगे। इसको अगर हम लिखें साफ सुथरा तो ये हो जाएगा ए, ये बी, ये सी। तो कौन से एलिमेंट बचे, ये वाले बचे और ये वाले बचे। यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं, कहीं नहीं बचे। और इसी तरह से वेन डायग्राम से अगर हम इसको फाइंड आउट करें तो ये हमारा इसके इक्वल आ जाएगा। देख सकते हैं इसको भी हम A B C, A intersection B, हम यहाँ पे इसको मान लेते हैं ए, ये बी है और ये सी। ए इंटरसेक्शन बी हमारा क्या आएगा, ये सारे एलिमेंट्स आएंगे, और ए इंटरसेक्शन बी हो गया, A intersection C, A intersection C में क्या आएंगे हमारे, ये सारे एलिमेंट्स आएंगे।
अब यहाँ पे इसका और इसका सिमेट्रिक डिफरेंस लें तो सिमेट्रिक डिफरेंस में क्या जाता है जो कॉमन हो, जैसे हमने कई बार बनाया है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे भी देख सकते हैं। तो ये कॉमन था, ये चला गया। अब यहाँ पे देखो ए इंटरसेक्शन बी और ए इंटरसेक्शन सी ये कॉमन कहाँ पर है। ए इंटरसेक्शन बी अगर हम ये ले रहे हैं तो इसमें सी कहीं नहीं आ रहा है, ए इंटरसेक्शन सी कहीं नहीं आ रहा है। यहाँ पे ये ए इंटरसेक्शन सी आ रहा है तो इसमें बी कहीं नहीं आ रहा है। कॉमन क्या आ रहा है, ये आ रहा है। अगर हम ए इंटरसेक्शन बी ले रहे हैं तब भी हमें ये मिल रहा है, और ए इंटरसेक्शन सी ले रहे हैं तब भी हमें ये मिल रहा है। तो इसको हम हटा देंगे, और जब इसको हटा देंगे तो ये हमारा इसके इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा A B plus A C. तो ये हमारी लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होल्ड कर गई, और इसी तरह से हम यहाँ पे राइट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी भी दिखा सकते हैं। तो ये इम्प्लाई करेगा R plus dot is equals to P N symmetric difference intersection is a ring. तो ये हमारा रिंग बना लेता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।